हेलो बच्चों, आज हम आपका लेसन फोर, लेसन वन जो चल रहा है उसका क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। आप इसको अपनी कॉपी में राइट करना होमवर्क में, ठीक है। और ये कॉपी मैं चेक करूँगी, आपको ज़रूर राइट करना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। देखो क्वेश्चन नंबर क, पेड़। पेड़ शब्द दे रखा है ना, ये पेड़ को आपने एक सेंटेंस में लेना है। सेंटेंस जब बनाओगे, वाक्य वाक्य बनाओगे तो उसमें ये शब्द पेड़ आना जरूरी है। और ज़रूरी नहीं है कि जो सेंटेंस मैंने बनाया है वैसा ही आप बनाओ, आप अपने मन से भी दूसरा भी पेड़ शब्द लेकर बना सकते हो। अब देखो पेड़, पेड़ वर्षा में सहायक होते हैं। मैंने तो ये बनाया पेड़ वर्षा में सहायक होते हैं। आप इसकी जगह पेड़ पेड़ शब्द को लेकर दूसरा सेंटेंस भी बना सकते हो, जैसे पेड़ पर पक्षी बैठे हैं। ठीक है। अब ख पार्ट देखो इसका, ख वर्षा, दूसरा शब्द कौन सा है? वर्षा। तो वर्षा में पेड़ हरे भरे हो जाते हैं। वर्षा शब्द क्या है? वर्षा। वर्षा में पेड़ हरे भरे हो जाते हैं। ठीक। अब देखो गए, प्रकृति शब्द कौन सा है? प्रकृति। पेड़ प्रकृति संतुलन बनाए रखते हैं। प्रकृति शब्द है पेड़ प्रकृति संतुलन बनाए रखते हैं। घ क्वेश्चन देखो, जन्मदिन शब्द क्या है? जन्मदिन। आज मेरे मित्र का जन्मदिन है। आज मेरे मित्र का जन्मदिन है। ऐसे ही बना सकते हैं, या आज मेरा जन्मदिन है। दोनों ही वाक्यों में जन्मदिन शब्द आ गया ना, तो कैसे भी आप अपनी मर्जी से ये शब्द जो वाक्य है बदल कर भी बना सकते हो, या ये लिखना चाहो तो ये भी कॉपी में लिख सकते हो। संदेश, अरे संदेश। सीता ने गीता को अपने जन्मदिन का संदेश भिजवाया। सीता ने गीता को अपने जन्मदिन का संदेश भिजवाया। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर फोर हमारा हो गया। आज ये लेसन नंबर वन कंप्लीट हो गया है। तो ये लेसन वन नंबर वन की पूरी एक्सरसाइज जो मैंने करवाई है आपकी कॉपी में, नोटबुक में राइट होनी चाहिए। ठीक है, ये मैं चेक करूँगी। ठीक, thank you.